Find the area of a square with side 4x-5y units अब हमें एक square दिया हुआ है हमें बुला गया कि भाई ठीक है एक आप सुन्दर सा square बना लो और उस square का जो side है वो 4x-5y units का है यानि कि अगर मैं इस side के बात करूँ तो वो भी 4x-5y है और अगर मैं इस side की भी बात करूँ तो वो भी 4x-5y है हाँ, obviously, 4 side आपस में बराबर होते हैं तो 4 side 4x-5y ही होंगे सही बात है अब हमको बोला गया है कि इसका area हमको find करना है कि यह square यहाँ पे कितनी जगह इसने यहाँ पे ली है यह हमको पता करना है तो area पता करने के लिए हम इसके sides को आपस में multiply कर देते हैं यानि कि इसका area हो जाएगा इसका area हो जाएगा 4x-5y 4x-5y times 4x-5y 4x-5y या फिर इसको और आप थोड़ा सा math ही भाशा में लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं 4x-5y का whole square अब इसको solve करने के लिए हम simple अपना जो normal multiplication use करते हैं हम दो binomials को multiply करने के लिए वो हम use करेंगे तो हम क्या करेंगे यहाँ पे equal to इसका पहला term लेंगे अब इसको आप यह पूरा 4x-5y उठाएए यह वाला term और इसको एके करके इस पे और इस पे distribute कर दीजे यानि कि यह हो जाएगा 4x times 4x-5y minus 5y times 4x-5y इसको पहले मैंने पहले term से multiply किया और फिर इसको दूसरे term से multiply किया तो हमको यह मिल गया तो finally इसके value क्या होगी तो यह हो जाएगा 4x times 4x होता है 16x square 4x times minus 5y हो जाएगा minus 20xy negative 5y times 4x मुझे देगा negative 20xy फिर से और negative 5y times negative 5y यानि कि यह हो जाएगा negative 5y का whole square अभी actually चलिए इसको मैं ऐसे लिख देते हैं plus negative 5y का whole square और यह जो पहला term है इसको भी हम अभी multiply नहीं करते हैं इसको ऐसे लिख देते हैं 4x times 4x का whole square तो finally हमें यहाँ पे क्या मिल गया है यह हो जाएगा 4x का whole square negative 20xy और negative 20xy और negative 20xy दो बार है यहाँ पे यानि कि minus 2 times 20xy और फिर plus minus y का whole square तो यह हम को यहाँ पे मिल गया और अगर अब हम इसको solve करेंगे तो हमें मिल जाएगा 16x square minus 40xy plus negative 5 का whole square होता है 25 तो 25y square यह इसकी value आजाएगी लेकिन इसको हम क्या किसी form के साथ relate कर सकते हैं मतलब यह actually में क्या है अगर मैं इसको a मान लेता हूँ और इसको मैं b मान लेता हूँ तो यह हो गया a minus b तो हम basically कर क्या रहे हैं a minus b times a minus b यानि कि a minus b का whole square a minus b का whole square और हमें पता है कि यह क्या होगा a minus b times a minus b यानि कि इस a को मैं यानि कि इस a minus b को मैं एके करके दोनों पर distribute कर दूँगा तो यह हो जाएगा a times a minus b minus b times a minus b तो अब इसको आगे multiply करते हैं तो a times a होता है a square a times negative b होगा minus a b minus b times a हो जाएगा फिर से minus of a b और minus b times minus b हो जाएगा plus of b square तो हमको यहां से कुछ एक फॉर्म दिखने लगा है और हो क्या है a square minus a b minus a b हो जाएगा minus 2 a b plus b square यह मेरा a minus b का whole square है यह एक form हमको यहां से दिख गया अब आप इसको normally ऐसे solve कर लीजे या फिर आप यहीं पे इसको अगर आप इस form में relate कर पातें तो आप इसको directly लिख सकते थे कि यह जो हमें यहां पे मिला 4x minus 5y whole square यह मेरा a, यह b, यह a minus b का whole square का form में है तो यह हो जाएगा a square minus 2ab plus b square यानि की a है मेरा 4x तो यह हो गया 4x का whole square minus 2 times a यानि की 4x times b यानि की 5y plus b square यानि की 5y का whole square और अगर आप चाहें तो इसको relate करना चाहें तो इसके बाद आपको सीधा यह वाला step मिल जाएगा 4x का whole square होता है 16x square minus of 2 times 4 हो गया 8 8 times 5 हो गया 40 तो minus 40xy धर आ गया और 5y का whole square यानि की 25y square यहां पे आ गया है